दोस्तों, आज हम इस डिजिटल मल्टीमीटर से डायोड चेक करना बताएँगे किस तरह से हम डायोड को चेक कर सकते हैं। हमारे हाथ में एक डायोड है जिसका नंबर है चार हज़ार सात। ये चार हज़ार सात नंबर का डायोड है। तो चलिए हम मीटर को लगाते हैं। इसमें हमको ब्लैक वाली प्रॉप को नीचे लगा लेना है कॉमन वाले में, और रेड वाली प्रॉप को बीच वाले में लगा लेना है और मीटर को इस तरह से घुमाना है। आपको यहाँ पे डायोड वाले सिंबल पे सेट कर देना है। आपको डायोड वाला सिंबल यहाँ पे दिख रहा है, देख लीजिए, ये रेड कलर का एरो लगा हुआ है, इसमें सेट कर देना है। और इस तरह से आपको रेड वाली प्रॉप को ये डायोड में आपको थोड़ा सा पेंट सफ़ेद कलर का लगा हुआ दिखेगा, तो इस पे रेड वाली लगा लेना है और ब्लैक वाली पीछे लगा लेना है। इस तरह से आपको लगाना है। जैसे ही लगाएँगे और मीटर को देखते रहना है। यहाँ पे कोई रीडिंग नहीं शो करेगी। अगर इस तरह से रीडिंग शो करती है तो डायोड खराब है। चलिए हम इस तरह से पलट कर लगाते हैं। हमारी रीडिंग इस तरह से शो कर रही है। अगर रीडिंग दोनों तरफ शो कर रही है तो डायोड खराब है। अगर एक तरफ शो कर रही है इस तरह से देख लीजिए दोस्तों, ये रीडिंग एक तरफ हमारी शो रही शो हो रही है। जैसे ही इसको हम पलट करके लगाते हैं कोई रीडिंग नहीं आती। हमारा डायोड सही है, इसलिए एक तरफ ही रीडिंग शो कर रही है। अगर इस तरह से आपको बज्जर सुनाई दे लगाने पे, दोनों प्राप अगर लगाएँगे हमारी इस तरह से बज्जर जैसे आपस में शार्ट करने पे बजती है, अगर इस तरह से बज रही है तो भी डायोड खराब है। तो फ्रेंड, इस तरह से आप भी डायोड को चेक कर सकते हैं। तो फ्रेंड, ये हमारा वीडियो उन दोस्तों के लिए जिनको मीटर चलाना नहीं आता, डायोड चेक करना नहीं आता, तो इससे आपको काफ़ी जानकारी मिलेगी। तो दोस्तों, वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को एक लाइक करना, हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करना। तो मिलते हैं इसी तरह की अगली नॉलेजफुल वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।